नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel simple recipes and Vloging में। दोस्तों, मेरे चैनल से आईडी लॉग आउट होने के कारण मैं काफ़ी दिनों से वीडियो अपलोड नहीं कर पाई हूँ, तो फिर से मैं आ गई हूँ वीडियो अपलोड करने के लिए। सब ठीक है अभी हाल, बस मौसम कुछ ठीक नहीं चल रहा है। कभी आंधी तूफान बारिश, तो कभी एकदम से धूप निकल आती है, बस यही हो रहा है और सभी जगह यही हो रहा है। अगर आपके यहाँ भी हो रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप कहाँ से हैं और क्या हाल है आपके यहाँ मौसम के। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ टिप्स कि मैं अपने जो आटे का कंटेनर है उसको बिल्कुल शुद्ध कैसे रखती हूँ और आटा गूँथते समय उसमें क्या मिलाना चाहिए जिससे घर में सुख समृद्धि आए, सॉफ्ट रोटी पराठे कैसे बनाएं और भी बहुत सारे ऐसे टिप्स आटे से जुड़े जो मैं फॉलो करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आ, मैं हमेशा पलथन का डिब्बा अलग रखती हूँ क्योंकि पलथन हमारे पास काफ़ी सारा इकट्ठा हो जाता है। अगर वही पलथन हम वापस बड़े डब्बे में डालते जाएं जो आटा शुद्ध है तो बाकी आटा भी अशुद्ध हो जाता है। तो उस आटे का यूज़ हम पूजा पाठ में नहीं कर सकते। कई लोग पशुपति व्रत करते हैं, उसमें आटे के दिए बनाए जाते हैं। शनिवार को चौमुखी दीपक मंदिर में लगाते हैं तो भी आटे के ही दीपक बनाए जाते हैं। तो मैं वो आटा वापस डब्बे में नहीं डालती हूँ और जब मैं छन्नी से वो आटा छान लेती हूँ जो पलथन का है, तो मैं छन्नी हमेशा धोने में रखती हूँ। छन्नी कभी पलथन का आटा छानने के बाद डिब्बे में नहीं डालती। तो आटा कभी अशुद्ध नहीं होता, आटा हमेशा शुद्ध ही होता है। जैसे अभी मुझको कंटेनर में से और आटा चाहिए साफ़ वाला, तो मैं दूसरे प्लेट से ले रही हूँ, छन्नी उसमें नहीं डालूँगी। और पलथन का आटा छनने के बाद छन्नी हमेशा धो लेती हूँ। अगर हमारे घर में कोई पूजा है, उपवास है, तो वो आटा हमेशा शुद्ध रहता है, इसलिए मैं ये टिप्स फॉलो करती हूँ। और दोस्तों, पुराने ज़माने में तो ये बोलते थे कि पलथन कम से कम इस्तेमाल करें और आखिरी में जो पलथन बचता है उसकी एक रोटी मोटी सी बनाकर आ, उसको तवे पर डाल के सेक दें। आखिरी रोटी कुत्ते की होती है तो उस कुत्ते की रोटी में थोड़ा सा घी लगाकर या थोड़ा सा दूध के साथ उसको कुत्ते को दे दें। बाहर कुत्ते बहुत सारे घूमते रहते हैं, किसी किसी के घर में कुत्ते पालते हैं लोग, तो आखिरी रोटी कुत्ते की मानी जाती है। कहते हैं कि अगर कुत्ते की रोटी खाओ आखिरी वाली तो बुद्धि कुत्ते जैसी होने लगती है। तो ऐसा मानते थे पुराने लोग, तो ऐसा तो नहीं हो पाता है। पलथन तो मैं रखती हूँ लेकिन अलग डब्बे में रखती हूँ ताकि जो हमारा आटा है वो अशुद्ध ना हो, पूजा पाठ के काम में आता रहे। और दोस्तों कहते हैं कि अनोनी यानी कि बिना नमक की रोटी नहीं बनानी चाहिए, दोष लगता है। तो मैं आटे में डालती हूँ नमक, चाहे रोटी का आटा हो चाहे पराठे का। पराठे के आटे में तो सभी डालते हैं, मैं थोड़ा सा नमक रोटी के आटे में भी डालती हूँ और थोड़ी सी हल्दी डालती हूँ। कहते हैं कि रोटी के आटे में एक चुटकी हल्दी डाल दो तो इससे घर में बहुत ही सुख समृद्धि आती है, बरकत बनी रहती है। और जब हम हल्दी वाले आटे की रोटी खाते हैं तो उससे माइंड से नेगेटिविटी बाहर होती है और अंदर पॉजिटिविटी फील होती है। उसके बाद बस मैं सान रही हूँ आटा। तो आटे को मैं सानती हूँ थोड़ा थोड़ा पानी लेकर, एकदम बहुत ज़्यादा नहीं, एकदम बहुत कम नहीं। ज़्यादा पानी एकदम से डाल दो तो आटा गीला होने का डर बना रहता है और बहुत कम कम पानी डाल के आटा गूँधो तो आटे में गुठलियाँ सी पड़ जाती हैं, अच्छा आटा नहीं बाइंड हो पाता।
तो इस तरह से बस मैं आटे को सानती हूँ। और दोस्तों कहते हैं कि रात को बासी आटा फ्रिज में नहीं रखना चाहिए तो आटा उतना ही गूँथें जितने आटे की आपको ज़रूरत हो। सुबह का शाम को इस्तेमाल कर लीजिए, चलता है, लेकिन रात को आटा फ्रिज में बिल्कुल ना रखें। आटे को जब हम किसी कटोरे में या बर्तन में रखते हैं तो वो एक पिंड के समान हो जाता है और पिंड से बने आटे की रोटियाँ नहीं खाना चाहिए, क्योंकि पिंड का इस्तेमाल सिर्फ पितरों की पूजा करने में होता है। और पढ़ने वाले बच्चों के लिए भी इस आटे की रोटियाँ बहुत नुकसानदायक होती हैं, उनकी बुद्धि पर गलत असर पड़ता है। आटा गूंथने के बाद इस तरह से आटे में मुट्ठियाँ लगानी है अच्छी तरह से आटे को स्मूथ एंड सॉफ्ट बनाने के लिए। तो आटे को कभी भी बहुत कड़क नहीं सानना है, आटे को बढ़िया सा सॉफ्ट सानिए। सॉफ्ट आटा गूंथने से रोटियाँ हमेशा सॉफ्ट बनती हैं और पराठे भी। अगर आपको जल्दी है, आटा आप थोड़ी देर सेट होने के लिए नहीं रख सकते, तो इस तरह से खूब अच्छे से आटे को मसल मसल के चिकना कर लीजिए, उसके बाद रोटी बनाइए। आपकी रोटी बहुत अच्छी बनेंगी और पराठे भी बहुत अच्छे बनेंगे। लेकिन अगर आपके पास थोड़ा टाइम है, आप आटे को पाँच दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख सकते हैं, तो इससे अच्छी कोई बात नहीं, बहुत ही बढ़िया बात है। बस इस तरह से आटे को रख के थोड़ा सा आटे के ऊपर पानी छिड़क कर और आटे को आप थाली से ढक दीजिए। आटा जब रेस्ट कर लेगा उसके बाद इसकी रोटियां बनाइए। अब आटा गूंथने में जो थोड़ा बहुत आटा गिरा है उसको मैं कर रही हूँ हाथों हाथ साफ़, और तब तक आटा भी पाँच दस मिनट रेस्ट कर लेगा। अब बनाना शुरू करते हैं इसकी रोटियाँ। तो आटे को एक बार फिर से अच्छी तरह से गूँथ कर स्मूथ कर लेते हैं। यहाँ चली गई है फ्रेंड्स लाइट, तो थोड़ा अंधेरा हो गया है। अभी मैंने पूरा पेपर एक बिछा लिया है ताकि जो आटे की थाली है, रोटी बेलने का चकला है, ये सब पेपर के ऊपर आ जाए, ताकि जो पलथन है वो इधर उधर ना गिरे। और बस अब मैं अभी पराठे बना रही हूँ, तो पराठे बनाना शुरू कर रही हूँ। आटे को हमने बहुत अच्छे से स्मूथली बाइंड किया है। आटा काफ़ी सॉफ्ट भी है, तो जो पराठे और रोटी बनेंगे वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। और दोस्तों जब भी रोटियां बनाएं अच्छे मन से बनाया करें, क्योंकि अच्छे मन से बनाया हुआ खाना ही लोगों के शरीर को फ़ायदा करता है, उनको एनर्जेटिक बनाता है। और अगर हम ख़राब मन से खाना बनाएंगे या रोटियां बनाएंगे तो हमारे घर के सदस्यों पर वो वैसी ही असर करेंगी। जब भी रोटी बनाएं तो यह बोलें कि इन रोटियों में सुख समृद्धि हो, खुशियाँ हों, पॉजिटिविटी हो, ढेर सारी ममता और प्यार हो। ऐसा लगता है कि ये सब कहने की बातें हैं, लेकिन नहीं है। ये सब चीज़ें बहुत असर करती हैं। घर में एक अलग ही माहौल हो जाता है छोटी-छोटी चीज़ों को फॉलो करने से। अगर हम पुराने ज़माने में जाएं तो जो टिप्स पुराने ज़माने के लोग बताया करते थे, उस समय घरों में इतनी लड़ाइयाँ, झगड़े या इतना लोगों के मन में डिप्रेशन नहीं होता था। लेकिन आजकल ज़िंदगी की भागा दौड़ी में लोग कैसे भी करके बस काम चलाते रहते हैं, तो जो नियम फॉलो नहीं होते हैं वो लोगों के लाइफ में डिप्रेशन और अशांति लेकर आते हैं। इसलिए जितना हमसे हो सके अच्छी चीज़ें हमको फॉलो करनी चाहिए।
और अगर हम करेंगे तो हमारे बच्चे हमको जो करते देखेंगे वही उनको भी सीखना है। तो ये बात ध्यान रखते हुए कुछ टिप्स ज़रूर फॉलो करें जो हमारी लाइफ को पॉजिटिविटी से भर दें। तो ये देखिए एकदम सॉफ्ट पराठे बने हैं और रोटियाँ भी इतनी ही सॉफ्ट बनती हैं आटे को बढ़िया तरीके से बाइंड करने से। और फ्रेंड्स, जैसे मुझे अभी ज़रूरत थी थोड़े पराठे बनाने की तो मैंने अभी बनाए हैं और ये आटा मैं अभी ऐसे ही रख रही हूँ। तो इस आटे को हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे, जो सूखा आटा था उसको एक साइड कर दिया और गीले आटे को एक तरफ इस तरह से मैंने मोड़ दिया है। और इसको अब हम हल्का सा इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे, हल्की हल्की सी परत, इससे आटा गर्मियों में सूखता नहीं है। और इसको डायरेक्ट आप थाली से कभी ना ढकें, आटे के ऊपर पहले एक गीला कॉटन का कपड़ा डाल दें, उसके बाद इसको थाली से ढकें तो आटा आपका सूखेगा नहीं, बहुत देर तक फ्रेश बना रहेगा। तो इस तरह से आपका आटा फ्रेश बना रहेगा। तो ये टिप्स आप ज़रूर अपनाएं। और सारी रोटियां बनाने के बाद जो पलथन बचता है उसको हमको रखना है एक अलग डिब्बे में।
और ये सब करने के बाद चकला बेलन को मैं किस तरह से मैनेज करती हूँ, कैसे धोती हूँ, कैसे रखती हूँ, यह सब मैं आपको अगले वीडियो में बताऊँगी, क्योंकि किचन की छोटी-छोटी चीज़ों से हमारे घर की सुख समृद्धि के राज जुड़े रहते हैं। और दोस्तों, बस ये जो पलथन का पेपर है, इसको अगर ये अच्छा है तो इसको झड़ा कर कहीं अलग से डस्टबिन में झड़ा दीजिए और इसको रख लीजिए, अगले दिन फिर से ये काम आ जाएगा। लेकिन अगर गीला हो गया है, कुछ ज़्यादा ख़राब हो गया है तो इसको फेंक देंगे। और ये जो गैस पर ये आटा पड़ा हुआ है ना पलथन, इसको हमको हाथों हाथ साफ़ नहीं करना है, क्योंकि ऐसा अच्छा नहीं माना जाता है। थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे, भले ही आप पाँच दस मिनट के लिए छोड़ दें, तब तक बाकी आप चीज़ें ठीक कर लें और कुछ प्लेटफॉर्म पे फैला हो या कुछ और काम करना हो आपको कर लें, उसके बाद ही आप इसको अच्छे से सफाई करें। तो दोस्तों, जब तक गैस का चूल्हा ठंडा हो गया, थोड़ा सा टाइम हुआ, तब तक मैंने वॉश कर लिए हैं सारे बर्तन और उसके बाद अब मैं करूँगी गैस को साफ़। तो दोस्तों, ये थी कुछ टिप्स जो मैं फॉलो करती हूँ हमेशा, मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। ये छोटी-छोटी बातें हमको डेली में फॉलो करनी चाहिए, छोटी-छोटी चीज़ों से बहुत असर पड़ता है हमारी लाइफ में। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
ऐसे ही useful tips, recipes and vlogs मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, stay happy and healthy.